Welcome back guys. So आज की वीडियो होगी investing in canada के अंदर, ठीक है। जो भी स्टूडेंट्स है या वर्क परमिट पे है वो लोग पैसा कैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं यहाँ पे, उस चीज़ों के बारे में बात करूंगा आज की वीडियो के अंदर। सो एज यूजुअल पेपर पे लिख के आ गया हूँ। आज की वीडियो के लिए तो पेपर की भी ज़रूरत नहीं है because मैं काफ़ी हद तक जानता हूँ ये चीज़ों के बारे में। सो मैं आपको बहुत अच्छे से घंटों तक बता सकता हूँ क्या है, किस तरीके से है। बट पेपर पे मैंने फ्लो चार्ट बना रखा है सो that मैं चार्ट वाइज आप लोग को प्रॉपरली एक्सप्लेन कर पाऊँ, because मैं अगर ऐसे ही एक्सप्लेन करने गया तो मैं ढंग से एक्सप्लेन में कूदता चला जाऊँगा, सो आपको समझ नहीं आएगा। सो that is why मैंने एक फ्लो चार्ट बनाया तो आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर सकूँ। ज़्यादा देर नहीं करते गाइस, वीडियो शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, लाइक नहीं करते, शेयर नहीं करते, comment नहीं करते हो तो कर दिया करो, अच्छा लग रहा है, अच्छी चीज़ कर रहे हैं। अब ज़्यादा देर नहीं करते, वीडियो शुरू करते हैं। सो सबसे पहले गाइस मैं बेसिक शुरू करता हूँ एंड फिर धीरे धीरे हम लोग आगे जाते जाएंगे, ठीक है। सो अब जैसे आप लोग कनाडा में आते हो, आप लोग की इनकम आना स्टार्ट होती है, ठीक है। तो जो भी कमा रहे हो आप लोग XYZ, सो पैसों के बारे में बात नहीं करूँगा ये वीडियो में because हर एक का अपना अपना फाइनेंशियल का स्टेबिलिटी रहता है, सबका सोर्सेज अलग रहता है, सब एक जितना पैसा भी नहीं कमाते। सो हम उसके बारे में बातचीत नहीं करेंगे, बट मैं आपको एक वेज बताऊंगा जो मैं फॉलो करता हूँ। जितनी भी इनकम हो आप ये वेज फॉलो कर सकते हो एंड ये आपको आगे जाके हेल्प ही करेंगे। सो नंबर 1 है कि आपकी जो भी इनकम आती है उसमें से दो स्प्लिट करेंगे हम लोग। नंबर 1 स्प्लिट होगा emergency funds and number 2 होगा इन्वेस्टमेंट। तो पहले मैं इमरजेंसी फंड्स के बारे में बात करता हूँ, फिर इन्वेस्टमेंट के ऊपर धीरे धीरे जाते रहेंगे। अब इमरजेंसी फंड्स होता क्या है? अब ये फंड्स जो है ये सिर्फ इमरजेंसी सिचुएशंस में काम आता है, ठीक है। इसको हम नॉर्मली हाथ नहीं लगाएंगे। बेसिकली मैं क्या करता हूँ, जब भी मेरी इनकम आती है, अब 15 डेज़ में मेरी इनकम आती है, ठीक है, तो वो 15 डेज़ में जो भी मेरी इनकम आती है उसमें से 15% इमरजेंसी फंड में चला जाता है। एवरी मंथ फिक्स है मेरा, एवरी 15 डेज जब भी मेरा पे चेक आता है मैं ऑलवेज 15% इमरजेंसी में डाल देता हूँ और वो इमरजेंसी फंड मैं सेविंग्स अकाउंट में अपने रखता हूँ। सो कभी भी मुझे ज़रूरत हो तो मैं ऑन the spot उसको निकाल सकूँ। ऐसा नहीं है कि कहीं स्टॉक में डाला हुआ है तो जब मुझे ज़रूरत है तो स्टॉक की वैल्यू नीचे गिरी हुई है तो मैं नहीं निकाल सकता उसको वो टाइम पे। सो इमरजेंसी फंड को हमेशा एक लिक्विड फॉर्म में रखना सो that आप लोग जब भी ज़रूरत है उसको निकाल सकते हो। एंड मैं 15% डालता हूँ, सो आपका जो भी है उस हिसाब से आप लोग इमरजेंसी फंड में निकाल सकते हो। बेसिकली इमरजेंसी फंड वो है कि अगर फॉर एग्जांपल गॉड फॉरबिड किसी के साथ ऐसा हो नहीं, अगर आपकी जॉब चली गई और 6 मंथ्स तक आपके पास कोई सोर्स ऑफ इनकम नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो आप लोग वो इमरजेंसी फंड के ऊपर 6 महीने तक अपनी नीड्स पूरी कर सको। अब नीड्स में आता है घर का रेंट, खाना पीना, नॉर्मल बेसिक चीज़ें, वो निकल जानी चाहिए, उसको इमरजेंसी फंड बोलते हैं, ठीक है। तो वो आपके पास होना चाहिए सेविंग्स अकाउंट के अंदर या कहीं पे भी रखते हो, डजेंट मैटर, बट आपके पास वो इमरजेंसी फंड एटलीस्ट 6 मंथ्स का होना चाहिए, ठीक है। तो एक बार वो इमरजेंसी फंड का कामकाज हो गया, उसके बाद मैं आता हूँ अपना इन्वेस्टिंग के ऊपर, ठीक है। तो 15% हम लोगों ने निकाल लिया, बाकी का बचा जो बचा कुछ है वो, अब उसमें से मैं इन्वेस्टिंग करता हूँ। मेरा यूजुअली 70-80% पैसा इन्वेस्ट होता है, बाकी का जो बचा कुचा है वो मेरे पर्सनल अकाउंट में पड़ा रहता है, मतलब अपना जो बैंक अकाउंट है उसमें पड़ा रहता है, बट बाकी का सारा मैं इन्वेस्ट कर देता हूँ। मेरा इस तरीके का है, आपका I have no idea. So आपका परसेंटेज आप देख लो, 25%, 30%, 40%, जिस हिसाब से आपको सफिशिएंट है उतना आप इन्वेस्ट करो। बट मेरे हिसाब से अगर आप स्टूडेंट हो तो एटलीस्ट 15 दिन में $200 तो इन्वेस्ट कर देना, ठीक है। इतना तो आप कमाओगे ही। अगर विंडसर जैसी जगह पे रहते हो या कहीं पे भी रहते हो, आपकी कुछ ना कुछ इनकम तो होगी, उस हिसाब से आप लोग थोड़ा सा उसमें से हिस्सा निकाल के इन्वेस्ट कर देना, सो that वो आपको आगे जाके बढ़े, because bank account में पड़ा रहेगा तो उसका कोई वैल्यू नहीं है, ठीक है। इन्वेस्टिंग के बारे में ज़्यादा नहीं बताऊंगा गाइस, because सबको पता है इन्वेस्टिंग क्यों करनी है, क्या करनी है, बहुत लोग हैं बताने वाले, उसके बारे में हम बातचीत नहीं करेंगे। बट किस तरीके से इन्वेस्टिंग करना है वो मैं आप लोगों को बताता हूँ। सो सबसे पहले अपना इन्वेस्टिंग का कामकाज हो गया, आपको समझ आ गया कि इतना परसेंटेज मेरे को अपने पे चेक से निकाल के इन्वेस्ट करना है, बट कहाँ पे इन्वेस्ट करना है, कैसे इन्वेस्ट करना है, वो मैं आप लोगों को बताता हूँ। सो इन्वेस्टिंग के लिए कनाडा में जो एप्लीकेशन मैं यूज़ करता हूँ या जो ऐप मैं यूज़ करता हूँ वो है वेल सिंपल ट्रेड ऐप, ठीक है। I think बहुत सारे स्टूडेंट्स होंगे जो ये यूज़ करते होंगे और लोग हैं जो दूसरे भी एप्लीकेशंस यूज़ करते हैं, बट वेल सिंपल ऐप का सबसे बेस्ट फ़ायदा है कि आपको कोई कमीशन नहीं चार्ज करना पड़ता इसके ऊपर। इसका मतलब है कि फॉर एग्जांपल आप लोग कोई स्टॉक खरीद रहे हो या कोई स्टॉक सेल कर रहे हो तो इसके ऊपर आप लोग को कोई कमीशन नहीं देना है किसी को, वरना यूजुअली जो दूसरे एप्लीकेशंस होते हैं उसके ऊपर आप लोग को कमीशन चार्ज करते हो। कोई स्टॉक लिया, सेल किया, तो उसके ऊपर फॉर एग्जाम्पल आपने 50% या 40% का प्रॉफिट किया, उसमें से 5% वो लोग का है। सो वो अपने को करना नहीं है, और वेल सिंपल ट्रेड ऐप में ये चीज़ नहीं होती है। सो इसलिए मैंने एप्लीकेशन को पकड़ा है। एंड नंबर 2 है कि मैं छोटे से छोटे अमाउंट से शुरू कर सकता हूँ। अब दूसरे एप्लीकेशन जो है वहाँ पे लिमिट होता है कि $500 का आपको लेना ही पड़ेगा, $1000 का आप लोग को इतना इससे शुरू करना पड़ेगा। बट इसमें ऐसा कोई शुरुआत करने के लिए नहीं, आप लोग $10 से भी शुरू कर सकते हो। कोई स्टॉक का वैल्यू $10 है या ETF का वैल्यू $10 है, ये सब के बारे में बाद में बात करेंगे। बट अगर ऐसा कुछ $10 है तो आप लोग इससे भी स्टार्ट कर सकते हो। सो आप लोग को समझ आ गया वेल सिंपल ऐप क्यों यूज़ करना है। सो अब आप लोगों ने वेल सिंपल ऐप इंस्टॉल भी कर लिया। अब उसके अंदर मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करता हूँ कि कैसे कैसे आप लोगों को क्या करना है। पर्सनली स्पीकिंग गाइज, मेरे को स्टॉक्स ETFs में इतना ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं है। मैं रियल एस्टेट वाला आदमी हूँ, थोड़ा बहुत मेरे को घर वर में थोड़ा ज़्यादा इंटरेस्ट है वो सब लेने वे में, सेल करने में। बट अभी फ़िलहाल मैं PR नहीं हूँ, सो मैं कहीं ना कहीं तो पैसा मेरे को इन्वेस्ट करना पड़ेगा। सो इसीलिए मैं ये सब चीज़ों में पैसा इन्वेस्ट करता हूँ, ठीक है। I know Ritz है, रियल एस्टेट से रिलेटेड मैं कर सकता हूँ, बट नहीं, मेरे को उसमें ज़्यादा जाना नहीं है। मैं पर्सनली बिल्डिंग्स और ये सब चीज़ों में मेरे को ज़्यादा इंटरेस्ट है। बट वो भी जब PR हो जाएंगे तो धीरे धीरे उसके ऊपर भी मैं वीडियो बना के आप लोग को बताऊँगा। सो अभी फ़िलहाल हम लोग उसके बारे में बातचीत नहीं करेंगे। अभी फ़िलहाल हम लोग बात करेंगे कि जब हम लोग वेल सिंपल ऐप इंस्टॉल कर लेते हैं उसके अंदर दो चीज़ें होती है, ठीक है। दो तरीके से आप लोग स्टॉक्स खरीद सकते हो, ETFs खरीद सकते हो। नंबर 1 है पर्सनल अकाउंट के थ्रू, नंबर 2 है TFSA के थ्रू, ठीक है। पहले पर्सनल अकाउंट क्या होता है। अब पर्सनल अकाउंट में क्या होता है, अब फॉर एग्जाम्पल एक लड़का है जिसने $100 डाला उसके पर्सनल अकाउंट में अपना वेल सिंपल ऐप के अंदर ही, ठीक है, और उसने जाके कोई स्टॉक ले लिया जो था अराउंड $70 का।
ठीक है। तो $70 का उसने स्टॉक लिया, उसके ऊपर उसको एक साल के बाद या 1.5 साल के बाद प्रॉफिट हुआ, उसने कुछ $100 कमा लिए प्रॉफिट, तो $30 का प्रॉफिट हुआ एक साल के अंदर उसको, एक या 1.5 साल के अंदर। सो 1-1.5 साल के अंदर तो $30 का प्रॉफिट हुआ, उसके ऊपर उसको गवर्नमेंट को टैक्स पे करना पड़ेगा। जो पर्सनल अकाउंट है ना, वहाँ पे आप लोग को गवर्नमेंट को टैक्स पे करना होता है। सो उसमें से टैक्स का अमाउंट कट गया तो उस बंदे का प्रॉफिट होगा 20% है, मतलब $20 के आसपास उसका प्रॉफिट हुआ, ठीक है। $30 प्रॉफिट हुआ था, उसमें से गवर्नमेंट को $10 दिया तो $20 का उसका खुद का प्रॉफिट हुआ। सो अपने को ये नहीं करना है, इसीलिए मैं TFSA बोल रहा हूँ आपको। TFSA का फुल फॉर्म है टैक्स फ्री सेविंग्स अकाउंट। इसका मतलब कि जब भी कोई स्टॉक लेते हो, सेल करते हो, जो भी पैसा आता है इसके ऊपर आप लोगों को गवर्नमेंट को कोई भी टैक्स नहीं पे करना है। एंड ये वेल सिंपल के अंदर होता है। सो आप अपने बैंक अकाउंट को लिंक कर देना यहाँ पे। बेसिकली आपको वेल सिंपल के अंदर अपना नाम देना है, अपना एड्रेस देना है और अपना सिन नंबर देना होता है, ठीक है, just for your identity purposes. So एक बार आप ये तीन चीज़ें दे देते हो, आप लोग डायरेक्टली गुड टू गो। बहुत सिंपल प्रोसीजर है गाइस, ये मेरे को बताने की ज़रूरत नहीं है। यूट्यूब पे वीडियोज़ है, वो देख लेना, आप लोग को पता लग जाएगा किस तरीके से लॉग इन करना है और किस तरीके से अकाउंट ओपन करना है। एक बार अकाउंट हो गया, ओपन कर दिया आप लोगों ने, TFSA account में पैसा भी भेज दिया। एंड मेक श्योर TFSA में ही भेजते हो, पर्सनल में नहीं भेजते हो, वरना टैक्स जाएगा, ठीक है। सो TFSA में पैसा भेज दिया आप लोगों ने। अब TFSA में जैसा पैसा भेज दिया आप लोगों ने, अब बात करते हैं स्टॉक्स एंड ETFs की। पैसा TFSA में भेजने के बाद उसको आगे कहीं पे डालना तो पड़ेगा ना, TFSA में रखने से बढ़ेगा तो नहीं। स्टॉक्स के बारे में बात करता हूँ तो मैं कौन से कौन से स्टॉक्स लेता हूँ, ये मेरे को बहुत ज़्यादा लोगों के मैसेजेस आए थे Instagram के ऊपर कि भाई तू स्टॉक कौन से लेता है ये बता, ETFs का किस तरीके का सीन है, बहुतों को तो पता ही नहीं है ETF होता क्या है। सो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ, पहले स्टॉक्स बता देता हूँ, फिर आप लोगों को मैं ETF के बारे में बता देता हूँ। तो स्टॉक में मेरा क्या है गाइस, अलग अलग सेक्टर्स मैंने पकड़े हैं, तो वो सेक्टर्स के हिसाब से मैं पैसा डालता रहता हूँ। नंबर 1 है बैंकिंग सेक्टर। जब से मैं कनाडा में आया हूँ ये बैंक के अंदर मैं इन्वेस्ट करता आया हूँ, ठीक है। सो बैंक में मैं TD bank कहूँगा। TD bank में मैं जब से आया हूँ मेरा पैसा जाता है, एवरी मंथ मैं अच्छा खासा इन्वेस्ट कर, मतलब स्टॉक्स लेते रहता हूँ TD bank के। क्यों? Because इसका ग्राफ अगर आप लोग इंटरनेट पे जाके देखोगे तो ये एक्सपोनेंशियली ग्रो होती चला गया है, ठीक है। पिछले अगर 15-20 सालों का भी देखोगे तो इसका ग्राफ एक्सपोनेंशियली ग्रो ही हुआ है, नीचे कहीं नहीं आया है। एंड ये बैंक काफ़ी ट्रस्टेड बैंक है यहाँ पे, इसकी सर्विस भी मेरे को बहुत अच्छी लगती है, काफ़ी बंदे यूज़ भी करते हैं और इसको अप्रिशिएट ही करते हैं। Not like Scotia bank या फिर अपना CIBC, ये सब इसके कंपटीशन में नहीं आता है अगर मैं TD की बात करूँ तो। इसीलिए मैं TD bank में ऑलवेज इन्वेस्ट करता हूँ because काफ़ी स्टेबल है और एक्सपोनेंशियली ग्रो करता है, ठीक है। तो TD bank हो गया। अब इसके बाद मैं बात करूंगा कार्स के बारे में, because मैं पर्सनली कार्स का बड़ा शौकीन हूँ। सो अगर कार्स के बारे में बात करें तो टेस्ला से बेस्ट कुछ भी नहीं है। Not only self driving cars, but अगर फ्लाइंग कार्स की बात करूँ ना, अभी आप लोगों ने सुना होगा कि एक फ्लाइंग कार का एक प्रोटोटाइप आया था जो एक्सेप्ट हो चुका है। सो भले वो कंपनी कोई और है, टेस्ला नहीं है, बट फिर भी मेरे हिसाब से टेस्ला नंबर 1 पे रहेगा, because data जिसके पास होता है ना उसको पता रहता है किस तरीके से कार में चीज़ें हो रही है। नंबर 2, ये टेक्नोलॉजी प्लस कार में नंबर 1 पे बैठे हुए हैं। नंबर 3, इनके पास रिसोर्सेज है, पैसा सबसे ज़्यादा रख के बैठे हुए हैं, ठीक है। सो इनके पास कोई भी नई टेक्नोलॉजी को इंप्लीमेंट करने में टाइम नहीं लगेगा। और फोर्थ चीज़ है कि ये टेक्नोलॉजी में भी नंबर 1 है। सो इनके कंपटीशन में फ़िलहाल मेरे हिसाब से कोई भी नहीं है, भले छोटी छोटी कंपनीज आए इनको कॉम्पीट करने के लिए, बट अगर ये कोई भी कार निकालते हैं तो वो छोटी कंपनी को आराम से टक्कर मार देंगे। Because as we all know manufacturing के अंदर आपको ज़्यादा प्रॉफिट नहीं होता है, आपको नई टेक्नोलॉजीज कार में इंप्लीमेंट करने में ज़्यादा प्रॉफिट होता है, ठीक है। इलॉन मस्क ने कहीं पे लिखा भी था उसके ट्वीट में कि ये चीज़ अगर आप लोग उसको फॉलो करते हो तो आपको पता होगा। सो अगर सिंपल भाषा में कहूँ तो गाड़ियों के बारे में बात करें तो मैं पर्सनली टेस्ला में इन्वेस्ट करता हूँ। नेक्स्ट कंपनी जो है गाइस वो है एनवीडिया। अब एनवीडिया बेसिकली अगर लेमैन के टर्म्स में बात करूँ तो गेम खेलते हो ना, तो ग्राफिक चिप जो यूज़ होता है ना, वो गेम्स जो भी चलते हैं वो सारे ग्राफिक चिप्स के ऊपर चलते हैं। सो वो जो पावर होता है, जिस स्मूथली चलते हैं, जिस तरीके से चलते हैं, वो सारे के सारे का प्रोसेसिंग पावर यहाँ पे रहता है। सो एनवीडिया का जो भी रहता है बहुत अच्छे रहते हैं, ठीक है। जो भी आप लोगों ने यूज़ किए ही होंगे अगर गेम्स खेलते हो। मैं पर्सनली गेम्स खेलता नहीं हूँ, बट जो भी खेलते हैं उनको पता होगा किस तरीके का एनवीडिया का कामकाज है। जी फोर्स भी है, बट जी फोर्स नहीं करूँगा मैं, सिर्फ एनवीडिया कहूँगा। क्यों? Because ये AI की तरफ ज़्यादा मुड़ा हुआ है, ठीक है। पहले से 10 साल पहले जब ये कंपनी चालू हुई थी, इसने प्रेडिक्ट कर लिया था कि गेम्स खेली जाएगी, 10-15 साल बाद गेम्स का वैल्यू बढ़ेगा, और अभी भी ये गेम्स के अंदर जा रहा है। Because AI जब आएगा तो ऑब्वियसली गेम्स का वे चेंज होने वाला है, जिस तरीके से गेम्स खेली जा रही है वो चेंज होगी और वो प्रोसेस होगी इसके चिप्स के ऊपर। सो ऑब्वियसली इसका वैल्यू भी बढ़ेगा तो वो भी बढ़ेगा और AI भी बढ़ेगा। सो सारी चीज़ें कनेक्टेड है। सो इसलिए मैं एनवीडिया में भी करता हूँ। I understand guys, Nvidia के अंदर कोई स्टूडेंट तो नहीं कर पाएगा because इसके स्टॉक वैल्यूज़ बहुत ज़्यादा होते हैं, ठीक है। $500 के इर्द गिर्द है, उसके भी ऊपर है। सो इसके ऊपर मैं कोई स्टूडेंट को तो I don't think इतना ज़्यादा वो करेगा, बट खैर मैं दूसरी कंपनीज बता रहा हूँ उसमें कर सकते हो। TD का इतना ज़्यादा नहीं रहता, TD कर सकते हो। टेस्ला का भी ज़्यादा है, बट स्टिल आप सेव करके करोगे तो टेस्ला भी खरीद सकते हो। नेक्स्ट गाइस जो कंपनी रहेगा वो है ASML holdings. अब इसके बारे में ज़्यादा लोगों ने सुना नहीं होगा, छोटी सी कंपनी है, छोटी मतलब वैसे बड़ी है, बट ये सब मैं जो नाम दे रहा हूँ ये सब के कंपैरिजन में छोटी है। सो ये बेसिकली डच कंपनी है और ये लिथोग्राफी के मशीन्स बनाती है। बेसिकली लिथोग्राफी के हाई पावर्ड मशीन्स करते क्या है, सो कोई भी चिप बनती है ना, कोई भी चिप मैन्युफैक्चरर्स चिप बनाते हैं तो वहाँ पे ये मशीन्स यूज़ होते हैं चिप को छोटे से छोटी साइज़ में बनाने के लिए एंड ज़्यादा से ज़्यादा क्वांटिटी प्रोड्यूस करने के लिए। सो यहाँ पे इसके मशीन्स यूज़ होते हैं। And as we all know chip की साइजेस एवरी ईयर छोटी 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 होती जाती है, माइक्रो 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 हो ही जा रही है। मेरे को तो एक टाइम पे लग रहा है चिप की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, कुछ और ही आ जाएगा। सो क्या बोलते हैं कि इस तरीके से ये कंपनी ये मशीन्स को यूज़ करके करती है एंड ये काफ़ी हद तक AI से ड्रिवन होता है, ठीक है। AI की काफ़ी टेक्नोलॉजीज ये यूज़ करते हैं, पहले से करते आए बट अभी और यूज़ कर रहे हैं। सो ये भी एक कंपनी को नज़र में रखना, ना पता हो तो सर्च कर लेना बैठ के गूगल पे करती क्या है, किस तरीके से डिटेल में। इसके ऊपर आप लोग को यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट कंपनी का जो हमारी रहेगी वो है गूगल। गूगल को कैसे भूल सकता हूँ भाई, टेक्नोलॉजी की बात चल रही है तो ये तो पहले आना चाहिए। सो ये तो बेसिकली हिमालय है गाइस टेक्नोलॉजी का, एंड कोई भी नया कोई भी तरीके का टेक्नोलॉजी आता है तो ये पहले इंप्लीमेंट करता है। एंड मैंने जैसे आपको कहा, मैं यूजुअली AI driven companies में ज़्यादा इन्वेस्ट करता हूँ। एंड AI की बात करें तो भाई इससे बेस्ट कौन हो सकता है, because अभी आपको पता होगा गूगल क्लाउड करके ये AI services provide करता है काफ़ी सारे बिजनेसेस को।
सो इसमें काफ़ी सारे बिजनेसेस को भी प्रॉफिट हुआ था इनके AI services के थ्रू, प्लस इनके फ़ोटोज़ ले लो या वीडियोज़ ले लो, हर जगह पे ये AI का यूज़ करता है एंड ये एवरी सिंगल ईयर अपडेट होते रहते हैं। So I think Google will be the best thing to invest as in, and ये इन्वेस्ट कर सकता है because इसके stock value as compare to that of Nvidia और ये सब थोड़ा कम है। सो इसमें आप लोग कर सकते हो। मेक श्योर गूगल को ज़रूर नज़र में रखना। अगर स्टॉक्स में मैं कंपनी के बारे में बात करूँ तो ये लास्ट कंपनी रहेगी जो है मेटा। फेसबुक, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप ये तीनों को ओन करती है। And as we all know, पिछले साल का अगर इनका डेटा देखो तो काफ़ी सारे बिजनेसेस को बहुत प्रॉफिट हुआ है because आप सब लोग इंस्टाग्राम पे रील्स स्क्रॉल करते रहते हो, फेसबुक यूज़ करते रहते हो, वहाँ पे आप लोग एड्स देखते हो। सो काफ़ी हद तक का सेलिंग होता है। ये सब AI का यूज़ करके ही करते हैं because they know behaviour पता लगता है इससे काफ़ी हद तक कि किस तरीके से चीज़ें हो रही है, किस तरीके से लोगों को किस में इंटरेस्ट आ रहा है। सो एड्स वहाँ पे दिखाते हैं, they make good revenue through that. काफ़ी इंटरनल नहीं जाऊँगा, इंटरनल बहुत ज़्यादा अलग वीडियो पे बात करेंगे, बट ऊपर ऊपर से बात करूँ तो प्रॉफिटेबल कंपनी है अगर आप लोग स्टॉक्स में इन्वेस्ट करना चाहते हो तो। ठीक है, तो ये था हमारा स्टॉक्स का कामकाज। अभी बात करूंगा मैं ETFs के बारे में। अब ETFs होता क्या है? एक्सचेंज ट्रेडेड फंड होता है इसका फुल फॉर्म। और ये बेसिकली होता है गाइस कि एक बास्केट है जहाँ पे बहुत सारी कंपनीज के स्टॉक लिस्टेड होते हैं। अगर आप लोग फॉर एग्जांपल एक कंपनी का स्टॉक नहीं लेना चाहते हो, मल्टीपल कंपनीज के स्टॉक लेना चाहते हो, तो आप लोग ETF खरीद सकते हो। अब ETF के अंदर सबसे बेस्ट जो है वो है S&P 500 index. सबको पता है इसके बारे में, अगर आप लोग इन्वेस्टिंग में हो तो आप लोगों ने इसके बारे में सुना तो होगा, भले पता ना हो तो, because इसका अगर आप लोग पिछले 90 या 100 ईयर्स का ग्राफ उठा के देख लो तो धीरे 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 बच्चों के जैसी स्पीड में ग्रो हुआ है। ऑब्वियसली ये जो कंपनीज पहले बताई स्टॉक, वो उसके लेवल का तो ग्रोथ नहीं होगा, इतना फास्ट तो ग्रो नहीं होगा, बट धीरे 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 ये ग्रो हुआ ही है एंड ये काफ़ी ट्रस्टेड है ये जो ETF मैंने आप लोग को बताया। सो मेक श्योर गाइज अगर आप लोग लेते हो S&P 500 के मेरे पास मेजॉरिटी स्टॉक ETFs पड़े हुए हैं, ठीक है। सो मेरा ज़्यादातर पैसा उसी में जाता है एंड बाकी का जो है वो सारा मैं स्टॉक्स खरीदता रहता हूँ, मैंने जो भी कंपनीज बताई इसका। इसके अलावा भी बहुत सारी कंपनीज है जिसके मैं लेता हूँ, बट इनमें से कुछ थी जो मैंने आप लोग को ये वीडियो में बताई। सो कैसा लगा video, do let me know in the comment section. मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं बताया गाइस because ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, लोगों को बोर मारेगा। सो अगर आप लोग पर्सनल एक डिटेल वीडियो चाहते हो ये स्टॉक्स के बारे में, कौन सी कौन सी कंपनीज किस तरीके से ग्रोथ करेगी, तो मैं ये आप लोग को बता सकता हूँ। सो कैसा लगा ज़रूर comment सेक्शन comment करके बताना, वीडियो लाइक करना, शेयर करना, comment करके सब्सक्राइब कर देना। फिर हम लोग मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।